मोवी स्टार्ट होते ही हमें बाप और बेटा दिखाया जाता है जो उस वत बोट में बैटे होते हैं और एलिगेटर्स पकड़ रहे होते हैं उन में से बेटा टॉलेट करने किनारे पर जाता है और जब वो वापिस आता है तो वो देखता है कि किसी ने बड़ी बेरहमी से उ में था रेसंटली उसकी साथ साल की फ्रैंड ने उसे छोड़ दिया था इसकी वजह काफी अपसेट था और उसको भूलाने के वज़य से वह काफी फैस्टिवल में आया था लेकिन उसक बहुत जादा लड़किया थे जिने देख कर उसे उसकी याद आ रही थी वहां पर उसने किसी से haunted shop tour के बारे में सुना था और वहां पर जाने का plan बनाता है और उसकी बाकी friends में Marcus जो ना चाहते हुए भी उसके साथ जाने के लिए agree हो जाता है वो दोनों उस शौप पर जाते हैं जहां पर यह tours करवाये जाते थे वहां का honor उन्हें बताता है कि अब वो tour नहीं करवाये जाते जिसकी वज़ाई यह है कि वहां जाना allowed नहीं है लेकिन वो उन्हें दूसरी शौप का address बता देता है जो यह tour अभी भी करवा रही थे address लेने के बाद वो दोनों उस शौप पर जाते हैं और वहां वो एक लड़के एंड्रियो से मिलते हैं जो यह tour करवाता था और वही पर दो मॉडल्स भी होते हैं वो दोनों अपने डारेक्टर डग के साथ इस tour पर जा रही थी पिकट्स लेने के बाद वो दोनों tour bus में जाकर बैठ जाते हैं और वहां पर और भी लोग होते हैं जोकी उस tour पर जा रहे थे एंड्रियो उस bus को drive करके सौप तक ले जाता है और वहां जाकर वो सब लोग boat में बैठ जाते हैं एंड्रियो बोट स्टार्ट करकर उन्हें वहां से ले जाने ही लगता है कि कुछ दूर पर एक आदमी उन्हें चिला चिला कर वहां जाने से मना करता है लेकिन वो लोग उसे पागल समझ कर इग्नोर कर देते हैं और आगे बढ़ जाते हैं एंड्रियो उन्हें उस सॉंप का और क्योंकि वो एक हाॉंटी टॉर था तो वो साथ-साथ उन्हें डराने की भी कोशिश कर रहा था सॉंप के किनारे उन्हें एक घर दिखाई देता है एंड्रियो ने बताता है कि ये घर यहां के अर्वन डेजेंड रिक्टर क्राउली का है वो बताता है कि क्राउली बहुत ही ज़्यादा बदसूरत था जिसकी वज़े से उसके फादर ने खुदी उसे एक हैचट की मदद से मार डाला था और आज भी क्राउली अपने डैड के लिए अपने फादर के लिए इस जंगल में रोता है तब मैरी बैट कहती है कि ये घर और वो कहाने जो वो सुना रहा था दोनों ही फेक है फिर कुछ तूर जाने के बाद उनकी बोर काफी बड़े बड़े पत्थरों में घर जाती है वो सब लोग उसे निकालने की कोशिश कर ही रहे होते हैं कि अचानक बारिशाना शुरू हो जाती है और उन लोगों की इतनी कोशिश करने की बावजूद भी बोर्ट वहां से नहीं हिर थी और कुछ दिर बाद देखते ही देखते वो डूबने लगती है वो लोग वहाँ पर फस चुके थी फिर जिन एक द्रक्त पर चड़कर किनारी तक पहुँचने की कोशिश करता है लेकिन उसका पाउं स्लिप हो जाता है और एक अलिगेटर उसका पाउं पकड़ देता है वो हेल्प के लिए काफी चिलाता है लेकिन कोई भी उसकी हेल्प नहीं करता तब मैरी बैट एक गन निकालती है और उससे उस अलिगेटर को शूट कर देती है फिर वो एक एक करके किनारे तक पहुँच जाते हैं क्योंकि वो लोग उस मुसीबत में बुरी तरह फस चुके थे इसलिए वो एंड्रियो से इस बात का जवाब मांगते है और यहां पर वो एक्सपोज हो जाता है वो बताता है कि वो कोई टूर नहीं करवाता बलके कुछ पैसल की वज़ा से उसके भाई नहीं उससे यहां बेजा है और यह उसका दूसरा टूर है वो यह भी कहता है कि पहला टूर तो बहुत अच्छा रहा लेकिन दूसरा टूर ये था जिसमें वो फस चुके थी बात को टालने के लिए वो मेरी बैट से पुछता है कि उसके पास गन कहां से आई जिस पर वो कहती है कि वो यहाँ पर किसे को ढूंडने आई है दो रात पहले ही उसके फादर और उसका एक भाई यहाँ पर अलिगेटर्स को पकड़ने आई थे और वो घर वापिस नहीं आए तो वो उन्हें यहाँ डूंडने आई है और वो दोनों वो ही थे जिने किसी ने बड़ी वेरहमी से मार डाला था वो कहते है कि जितनी जल्दी हो सके हमें यहाँ से निकलना चाहिए वरना हम सब ही मारे जाएंगे लेकिन कोई भी उसकी एक नहीं सुनता और वो सब वही रुपना चाहते हैं और वो कहते है कि यह विक्टर क्रावली का जंगर है और तब वो उनके सामने उसकी असन स्टोरी को नरेट करती है विक्टर क्रावली बच्पन से ही काफी बदसूरत था और इसी वज़े से उसकी फादर उसे सबसे चुपा कर घर में ही रखते थे वो उसका एकलोता बच्चा था तब ही वो उससे बदसूरत होने की वज़े से भी प्यार करता था बाकी बच्चे विक्टर को काफी डराते थे और उसका मजाग भी बनाते थे और यही वज़ा थी वो दोनों सिटी से दूर इस जंगल में रहा करते थे और एक दिन हैलोवीन की राज जब विक्टर का फादर घर नहीं था तब कुछ बच्चे उसके घर जाकर बाहिर से उसको काफी परिशान कर रहे होते हैं वो बच्चे पटाखे जलाकर घर के अंदर फैंक रहे थे ताके डर कर विक्टर बाहिर आ जाए लेकिन उन पटाकों के चिंगारी से घर के दर्वाजे पर आग लग जाती है और विक्टर क्रावली अंदर ही फंच जाता है और इतनी ही धेर में विक्टर के फादर वहाँ पर आ जाते हैं और उन्हें देखकर वो सारे बच्चे भाग जाते हैं उसके फादर डौर को उपन करने की बहुत कोशिश करते हैं लेकिन इसका कोई भी फाइदा नहीं होता और तब उसके फादर एक हैचेट लेकर उस दर्वाजे को तोड़ने लगते हैं लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि दर्वाजे की दूसरी साइट पर विक्टर खड़ा हुआ है दर्वाजा तोड़ते हुई वो एचेट सीधा जाकर विक्टर के सर में लगता है और मौके पर ही वो मर जाता है अपने बेटे की डैट की वज़र से उसे खोड देने के बाद उसके फादर का बहुत पुरा हाल हो चुका था और वो 10 साल अपने घर में रहे और एक दिन वो भी मर गए और बस उसी ही दिन से विक्टर क्रावली अपने फादर को उस जंगल में ढूनता है और इस स्विच जो भी उसके रास्ते में आता है वो उसे मार डालता है ये पूरी कहानी सुलनेने के बाद भी कोई भी उसकी बात पर विलिफ नहीं कर रहा था बलकि वो ये कह रहे थे कि हम विक्टर क्रावली के घर को बहुत पीछे चोड़ाए हैं तब मेरीबैट कहती है कि वो क्रावली का असले घर नहीं था और वो उने उसका असले घर दिखाती है जो कि बिल्कुल उनके सामने था और रोड तक पहुचने के लिए उन्हें क्रावली का घर पार करना पड़ेगा चलते चलते उन्हें एक बहुत खोफ़नाक आवाज सुनाई देती और कोई भी उस घर के तरफ जाना नहीं चाहता था लेकिन जिम की हालत काफी खराब हो रही थी तब शैनन अकेली ही उसको लेकर घर की तरफ बढ़ती है और जैसे ही वो दोनों घर के पास पहुचते हैं विक्टर क्राउली निकल कर घर से बाहर आता है और हैचेट से गुरी तरहां मार मार कर जिनके दो टुकड़े कर देता है और तभी शैनन वहाँ से भागने की कोशिश करती है लेकिन विक्तर क्रावली उससे भी पकड़कर बुरही तरहां मार देता है और ये सीन काफी डिस्टर्बिंग है उसे देखकर बाके सब भाग जाते हैं लेकिन मेरी बैट उसे शूट करने लगती है और जैसे ही विक्तर क् विक्तर से टक्रा जाता है और विक्तर क्रावली गर्दन मरोड कर उसे भी मार डालता है उधर दूसरी तरफ वह सब वहां से निकलने की कोशिश कर रहे थे लिकिन घूम फिरकर वह फिर से उस घर के सामने आकर खड़े हो जाते हैं तब मैरी बैट कुछ हतियार दूने उस के साथ बैन दी जाता है और वहीं पर मैरी बैट को उसके फादर और भाई के डड़ बॉड़ी मिल जाती है जिने देखकर उसका बुरा हाल हो जाता है इतने दर्ड़नाग त्रीके से मरा हुआ देखकर वह बहुत रोती है दूसरी तरफ उन लोगों को जाडियों में से किस देता है उसे देखकर मैरी बैट का बहुत खुन खोलता है वह अपनी कंट्रोल से बाहिर होकर उस पर अटैक कर देती है जिससे वह नीचे गिर जाता है और फिर बैन मैरी बैट को खैंच कर वहां से ले जाता है मोके का फाइदा उठा कर एंड्रियों विक्टर क्रावली को कोई मोका नहीं देता और वो उसे भी बहुत बुरे तरीके से मार डालता है अब तक उन सबको पता चल चुका था की वो यहांसे बचकर नहीं जासकते और इसलिए वो क्रावली को मारने का प्लैन बनाते हैं तब बैन बताता है कि उसने क्रावली के घर में फियूल के कंटे मिस्टी बाहिर पहरा दे रही होती है बैन को एक कैन में फ्यूल तो मिल जाता है लेकिन तभी मिस्टी की बॉड़ी के पार्ट उस पर आकर गिरते हैं और तब वो देखता है कि क्राउली भी उसके सामने आ चुका है क्राउली अभी उस पर हमला करने ही वाला था लेकिन मेरे बैट पीछे से आकर उसे मारते हुए पकड़ लेती है और इसी दुरान बैन उसके उपर फ्यूल चड़क देता है और वो वहाँ पर आग लगा देते हैं और विक्टर क्राउली जलने लगता है और यहाँ पर उन लोगों के किस्मत फिर से पलड़ जाती है यह हम यह कह सकते हैं कि किस्मत विक्टर क्राउली का कुछ ज़्यादा ही साथ दे रही थी और तब ही वहाँ पर बारिश हो जाती है और बारिश की वज़ा से सारी आग बूठ जाती है ये देखकर वो लोग अब अपना अन्जाम जान चुकी थे और वो वहाँ से भाग जाते हैं और भागते भागते वो एक कबरिस्तान तक पहुँच जाते हैं उन्हें कबरिस्तान का गेट मिल जाता है लेकिन बदकिस्मिती से सामने से क्रावली आ जाता है वो लोग जान बच जाकर वहां से भागने लगते हैं लेकिन क्रावली मारकस को पकड़ लेता है और उसे बुरी तहां जकड़ के उसके जिसन की एक एक हड़ी तोड़ देता है बैन अपने बेस्ट फ्रेंड को मरता हुआ देकर काफी अपसेट तो हो जाता है लेकिन अफसुस यह कि वो उसकी ल कर उन लोगों की तरफ बढ़ रहा होता है लेकिन यहां पर बैन एक समझदारी करता है वो सर्या निकालने की बजाए विक्टर क्रावली की तरफ मोड़ देता है और वो सीधा जाकर उसके इंदर गुस जाता है वो दोनों वहां से निकल कर आगे बढ़ते हैं तब मेरी बै को पानी में खेंच लेता है कि सी टरहां कुद को चुढा लेती है और तब यहीन का हाथ नज़रा अगे हाथ नज़रा जाता है कि बाहर आ कर वो और वो लोग काफी मुश्किल में थी कराउली अब उसे भी पकड़ लेता है जिस पर मेरी बेर काफी चीखती चिलाती है और उसकी चीखों के साथ ही यह मूवी एंड हो जाती है